इंदौर की खजराना पुलिस ने बड़ी कार्यवाही करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इन आरोपियों के पास से 25 साल पुरानी टाइगर की खाल और दो कछुए बरामद किए हैं। ये आरोपी टाइगर की खाल और कछुए की मुंह मांगी कीमत पर बेच दिया करते थे। इंदौर की खजराना पुलिस ने अवैध तस्करी और क्रय विक्रय करने वाले असामाजिक तत्वों पर कार्यवाही करते हुए दो लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने इनके पास से बाघ अर्थात टाइगर की खाल और दुर्लभ प्रजाति के दो कछुए बरामद किए हैं। आरोपी इन दुर्लभ चीजों को मुंह मांगी कीमत पर बेच दिया करते थे। पुलिस ने इस पूरे मामले में आरोपी प्रकाश निवासी महू, सुनील प्रसाद बसोड़ निवासी कुलकर्णी भट्टा इंदौर और राम चौहान निवासी उमरी खेड़ा तेजाजी नगर इंदौर को गिरफ्तार। पुलिस ने इन आरोपियों के खिलाफ इक्यावन वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है।
एक बड़े मामले का पुनः उद्घाटन हो रहा है, बहुत महत्वपूर्ण मामला है। वन्य पर्यावरण की दृष्टि से काफ़ी चुनौतीपूर्ण भी है और इसमें सफलता में खजराना पुलिस और दिनेश वर्मा की टीम का बहुत महत्वपूर्ण रोल है। इसमें लगभग एक करोड़ रुपए की कीमत का जो कि वन विभाग ने आकलन किया है, इसमें 10 फीट ऊंचे काफ़ी पुराने और बड़े आप लोगों ने देखा होगा टाइगर के स्किन को इसमें जब्त किया गया है। ये काफ़ी पुराना है और एक नर टाइगर की ये स्किन है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ दो कछुए भी हैं, दो कछुए जिनकी 10 लाख रुपए कीमत है, उनको भी किया गया है। ये हम जानते हैं कि कई बार अंधविश्वासों के कारण, कई बार कई इस तरह की गतिविधियों के कारण जो कि रहस्यमय गतिविधियां हो सकती हैं और दवाओं के कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कई बार चीन और दूसरे देशों में इस तरह की वस्तुएं की काफ़ी डिमांड है, मुख्यतः दक्षिण पूर्व एशिया में और चीन में, उन जगहों पर लेकर के इन चीज़ों की कीमत काफ़ी ज़्यादा है। इस बारे में व्यक्ति जब प्रकाश एवं सुनील नाम के व्यक्ति के बारे में जानकारी लगी कि ये दूसरे जगह के रहने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर ये डेरा डाले हैं और इनकी वन्य गतिविधियों से संबंधित, वन्य जीवों से संबंधित इस तरह की घटनाएं करते रहे हैं। पुलिस ने लगातार एक सप्ताह तक इन पर निगाह रखी और जब इनके पास, जब पुलिस ने अचानक कार्रवाई की तो इनके पास एक काफ़ी बड़ी, जैसे हमने जिक्र किया कि लगभग एक करोड़ रुपए की टाइगर की स्किन मिली है। इन लोगों ने, इन लोगों से जब पूछताछ की गई, उसमें क्रिमिनल आपराधिक रिकॉर्ड भी है इनका, तो इन्होंने नरसिंहपुर से बताया कि नरसिंहपुर के गाडरवारा के पास के एक व्यक्ति से इन्होंने खरीदा है। उस व्यक्ति की भी पहचान हो गई है, उस व्यक्ति से पूछताछ की जाएगी, तब ये पता चलेगा सही मायनों में कि आखिर इन्होंने किस जंगल में और किस जगह से इस टाइगर का और कब शिकार किया था। और इतनी बड़ी छाल आप देखेंगे, बहुत ही एक स्वस्थ और एक 10 फीट लगभग बड़ा है, तो काफ़ी एक हृष्ट पुष्ट एक नर टाइगर की छाल है, तो काफ़ी वन्य पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है।
उसका हम लोग उस पर पूछताछ कर रहे हैं। दोनों लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से दो जो कछुए मिले हैं उन्हें भी जब्त किया गया है और इस वन्य पर्यावरण को भी वन्य विभाग की टीम से हम लोग संपर्क करेंगे और उनको इसके बारे में हम महत्वपूर्ण जानकारियाँ भी उनके साथ शेयर करेंगे।
सर किस तरीके से शिकार किया गया होगा?
इसमें शिकायत नहीं, इसमें जानकारियाँ मिली थी, कुछ ऐसी जानकारियाँ मिली थी पुलिस को कि कुछ लोग इस तरह के वन्य पर्यावरण पर्यावरण से जुड़ी चीज़ों को यहाँ पे बेचना चाहते हैं, यहाँ पर बेचने की बोल रहे हैं और काफ़ी करोड़ों में कीमत बता रहे थे। अचानक पुलिस को जब जानकारी मिली तो पुलिस ने इस पर लगातार निगाह रखी इनकी गतिविधियों पे एक सप्ताह से, और जब ये बात सामने आई तो बात सही पाई गई। उसका परीक्षण भी कराया गया, उसमें सही पाया गया कि बिल्कुल टाइगर की ओरिजिनल स्किन है और काफ़ी बड़े टाइगर की है, काफ़ी हिष्ट पुष्ट टाइगर की है। अब इनसे पूछताछ की जा रही है कि आखिर कितने साल पुरानी है, जिस व्यक्ति से इन्होंने लिया था उस व्यक्ति के नाम का पता चल चुका है और उस बारे में और महत्वपूर्ण जानकारी आप पुलिस निकाल रही है। इसमें पूरी टीम को बीस हज़ार रुपये के पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है और इसमें TI Khajrana, CSP Khajrana, additional SP east zone two और एसपी ईस्ट, इन लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। सभी ने उसमें पूरी टीम के रूप में अच्छे ढंग से काम किया है।
सर जैसे कछुआ खरीदना बेचना वैधानिक है लेकिन इसकी कोई प्रजाति विशेष जिसके कारण सर इसको आप दस लाख रुपए कीमत
ठेकेदार
मुख्य तौर पर ये जो कछुए हैं, इन कछुओं के आप नाखून को अगर देखेंगे तो नाखून के कारण की कीमत होती है।
बता रहे हैं।
मुख्य तौर पर जो शक्तिवर्धक कई दवाइयाँ मिलती हैं जो इस तरह की जो चीन में और मुख्यतः साउथ ईस्ट एशिया में इस तरह के वन्य प्राणियों पर आधारित दवाओं की मांग बहुत ज़्यादा है, तो इन एरियाज में भेजने के लिए तस्करी के लिए इन कछुओं का प्रयोग होता है। तो इन लोगों ने इसके लिए, इस उद्देश्य के लिए इनका किया था। एक कछुए विशेष प्रजाति के भी हैं और हम जानते हैं कि कछुआ जितना पुराना होता है, कछुए की जो औसत उम्र मानी जाती है वो 300 साल तक मानी जाती है और कछुए की उम्र बढ़ने के साथ और उसके नाखूनों के बढ़ने के साथ उसकी कीमत भी बढ़ती जाती है। तो मुख्य तौर पे इसकी जो, इसके जो नाखून है, इसकी जो उम्र है और इसकी जो प्रजाति है, इन कारणों से इसकी कीमत ज़्यादा है और अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में इसकी कीमत अभी दस लाख रुपए बताया जो इसके एक्सपर्ट थे। और बाकी इनसे जुड़ी जानकारी हम ले रहे हैं। हो सकता है चूँकि इन्होंने इतने बड़े संख्या में वन्य महत्वपूर्ण चीज़ें इनके पास मिली हैं, हो सकता है इन्होंने पूर्व में और भी ऐसी घटनाएँ की हों, कुछ और भी इस तरह के वन्य प्राणियों के अपराधों से जुड़े हुए हों। फॉरेस्ट विभाग से भी हम इनसे जानकारी शेयर करेंगे, उनसे लेंगे कि इनका क्या कोई वन्य प्राणी से जुड़ा कोई पूर्व का रिकॉर्ड है।
कहाँ के हैं सर ये आरोपी और क्या अपराध है इनके पुराने?
जो मिले हैं वो यहीं के हैं खजराना के, लेकिन मूलतः ये नरसिंहपुर जो है, नरसिंहपुर गाडरवारा से जुड़े हुए हैं। गाडरवारा का जो आरोपी है जिसे इन्होंने लेना बताया है, उसकी भी पहचान हो चुकी है और उसके बारे में माना जाता है कि वो वन्य प्राणियों का अपराधी है। वन्य प्राणियों के पुराने भी उसमें उसके रिकॉर्ड रहे हैं। फिर उस कड़ी के मिलने के बाद हम ये पहचान कर पाएंगे कि आखिर कब टाइगर को इसने ये स्किन कब लाया गया और किस जंगल से लाया गया मुख्य तौर पे ये महत्वपूर्ण है।
इसके अलावा कोई बेचे हैं सर इन्होंने व्यक्ति को?
नहीं, इन्होंने अभी नहीं बताया, इनके पास जानकारी मिली, इनके पास ऐसा जानकारी होना नहीं पाया गया।
सर मुँह मुँह मांगी।
तीसरा मामला।